नमस्कार दोस्तों SBI Securities morning podcast में आपका फिर से स्वागत है। आज के पॉडकास्ट में हम निफ्टी और बैंक निफ्टी में क्या उम्मीद करें इस पर चर्चा करेंगे और साथ ही ऐसे कौन से सेक्टर्स है, ऐसे कौन से स्टॉक्स है जिन पर आपको आज के दिन और आने वाले कुछ सत्रों के लिए ध्यान केंद्रित करना चाहिए, उस पर भी बात करेंगे। फ्रेंड्स, अगर हम प्राइस एक्शन पर्सपेक्टिव को समझें तो सप्ताह के दौरान निफ्टी में 0.85 परसेंट की बढ़ोतरी हुई और उसी अवधि में बैंक निफ्टी में 0.93 परसेंट की गिरावट आई, जिसका अगर हम ये रिलेटिव आउट परफॉर्मेंस निफ्टी में देखें तो उसमें मुख्य कारण जो था आईटी काउंटर्स का मजबूत होना। और साथ साथ यहाँ पे हमें ये भी देखने को मिला कि रिलायंस ने भी शानदार तेजी इस हफ्ते में दर्ज की। अगर हम डॉलर इंडेक्स को देखें तो वो वर्तमान में 102.50 के स्तर के आसपास कारोबार कर रहा है, जबकि यूएस की जो 10 इयर्स बॉन्ड यील्ड है वो 4 परसेंट के आसपास है, जो फेड द्वारा ब्याज दर में कटौती में संभावित देरी का संकेत है। अगर हम ब्रेंट क्रूड को देखें तो वो 80 से 75 डॉलर प्रति बैरल के बीच स्थिर बना हुआ है। यहाँ पर हमें 75 डॉलर के लेवल पे नज़र रखनी चाहिए, क्योंकि अगर ये टूटता है तो हमें जो ब्रेंट क्रूड है वो 70 से इकहत्तर डॉलर प्रति बैरल तक कमज़ोर होते हुए नज़र आ सकता है। और ये चीज़ इंडिया जैसे तेल को आयात करने वाले यानी इंपोर्ट करने वाले कंट्री के लिए बहुत ही अच्छा साबित होगा। एस एन पी 500 भी अपने पिछले स्विंग हाई के करीब है, जिससे आगे ये अपने ऑल टाइम हाई लेवल की तरफ जा सकता है। और हमें लगता है कि 4680, 4700 ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन के तौर पे एक्ट करेगा एस एन पी 500 के लिए, और आगे बढ़ते हुए 4840, 4890 तक की जो रैली है वह इसमें हमें दिख सकती है। निफ्टी आईटी, अगर हम निफ्टी पे बात करें तो निफ्टी आईटी और रिलायंस के दम पर, जैसा हमने बात की, निफ्टी ने बढ़िया उछाल पिछले हफ्ते में दिखाया और बैंक निफ्टी से तो काफ़ी ज़्यादा बड़ा आउट परफॉर्मेंस हमको देखने को मिला। ओवरऑल अगर हम ओपन इंटरेस्ट देखें तो 5% के बिल्डअप के साथ सूचकांक आसानी से इक्कीस नौ सौ के जोन तक पहुंच गया है। और आगे बढ़ते हुए बहुत ध्यान से सुनिएगा, 21,660, 21,700 के स्तर यानी कि 13 EMA का जो लेवल है उसके बने रहने तक हमें सूचकांक की यानी निफ्टी की बाईस तीन सौ से बाईस चार सौ तक की रैली दिख सकती है। इक्कीस छह सौ पचास के नीचे बैंक निफ्टी 21,450 से 21,370 जोन तक फिसल सकता है। इसी को अगर हम डेरिवेटिव डेटा को भी इसमें जोड़ें तो निफ्टी पीसीआर ओआई वर्तमान में मजबूत है और 21,700, 21,800 स्ट्राइक में आक्रामक पुट राइटिंग के साथ 1.43 पर ओवरबॉट जोन में जरूर वह पहुंच रहा है, जबकि 21,900 के साथ साथ 22,300 कॉल में भी राइटिंग देखी गई है। कुल मिलाकर अगर हम रेंज निकालें तो इक्कीस सात सौ ये नीचे की ओर और बाईस तीन सौ की रेंज ऊपर की ओर निकलकर आ सकती है। ओवरबॉट का मतलब ये कतई नहीं होता कि मार्केट यहाँ से नीचे ही जाएगा, ओवरबॉट चीज़ और भी ओवरबॉट हो सकती है।
बैंक निफ्टी पर नजर डालें तो बैंक निफ्टी के लिए मध्यम अवधि का रुझान जो है वो तेजी का है। हालाँकि हमें उम्मीद है कि आने वाले सप्ताह के दौरान जो H D F C bank, I C I C I bank, IndusInd bank और कोटक बैंक के जो रिजल्ट्स है, उन रिजल्ट से पहले का एक वहां पे रुझान दिख सकता है कि ऊपर की ओर इसको बना, हमें ऊपर की ओर ये जाता हुआ दिखे। आगे बढ़ते हुए बैंक निफ्टी के लिए दोस्तों 47,300, 47,400 का जो जोन है वो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट के तौर पे कार्य करेगा और ऊपर की ओर 48,000, 48,100 पर रेजिस्टेंस बना हुआ है। ये रेजिस्टेंस अगर पार होता है जो कि 48,000, 48,100 पे बना हुआ है तो बैंक निफ्टी 48,500 से 48,600 तक शॉर्ट कवरिंग की रैली दिखा सकता है। रिजल्ट्स पर भी हमें बहुत बारीकी से यहाँ पे नजर रखनी होगी। 47,400 के टूटने की स्थिति में 47,050 से 46,800 पर रखे गए पुराने सपोर्ट्स को बैंक निफ्टी टेस्ट कर पाएगा। अगले जो सप्ताह के लिए अगर हम ओआई डेटा को भी साथ में देखें तो 47,800, 47,900 के कॉल में, वहीं 4700, 500 के पुट में, यानी 47,800, 47,900 के कॉल में और 47,500 के पुट में एक अच्छा खासा ओपन इंटरेस्ट बिल्डअप देखा गया है, जो आने वाले कुछ सत्रों के लिए 47,350 और 48,100 इस जोन को दर्शाता है। अब बात करते हैं आपके फेवरेट सेगमेंट की, यानी कि मोमेंटम में कौन से सेक्टर्स और कौन से स्टॉक्स बने हुए हैं और किन पे आपको आगे ध्यान रखना होगा। तो क्वार्टरली रिजल्ट्स ने आईटी का जो ओवरऑल प्रदर्शन है वहां पे मजबूत जो है रुझान हमको देखने को मिला, जिसमें Infy, TCS, HCL Tech, LTIM जैसी कंपनियों के साथ साथ ओवरऑल आईटी के जो भी काउंटर्स हैं उनमें भी हमको बढ़िया तेजी देखने को मिली और उम्मीद है कि यह तेजी आगे भी कंटिन्यू रह सकती है। फार्मा में APL limited, Abbott India, Sun Pharma और टोरेंट फार्मा जैसे काउंटर्स ने बढ़िया तेजी दिखाई है और इनका ओवरऑल चार्ट फॉर्मेशन जो है वो काफी ज्यादा बढ़िया नजर आ रहा है अभी। पीएसयूज या बैंकिंग इंडेक्स को अगर हम देखें तो बैंक्स में bank of India, union bank, KTK bank, IndusInd bank, Dhanlaxmi bank जैसे मिड कैप पीएसयू प्राइवेट बैंकों में भी तेजी देखी गई है और उम्मीद है कि बैंक निफ्टी के लिए यह हफ्ता जो है वो काफी इंटरेस्टिंग रह सकता है। ओवरऑल बाजार से बात करें तो LT, Grasim, Bharti Airtel, Hero Moto, Reliance, Tata Motors जैसे लार्ज कैप में तेजी देखी गई थी और ये बहुत ही अच्छे फॉर्मेशंस के साथ ट्रेड कर रहे हैं। वहीं Tata consumer, Trent, Godrej properties, Hind petro, Dixon जैसे काउंटर्स में भी बढ़िया जो ओवरऑल डेटा है वो निकल कर आ रहा है और इनकी चार्ट फॉर्मेशंस भी आप देखेंगे तो बहुत ही अच्छी बनी हुई है और इनमें अच्छे प्रदर्शन की जो उम्मीद है वो की जा सकती है।
यहाँ तक कि अगर हम देखें I R F C, R V N L, B E M L, Amber Enterprises, Zomato और I R E D A जैसे गैर एफ एन ओ शेयरों में भी जो फॉर्मेशंस है वो काफ़ी बढ़िया नजर आ रहे हैं। चलिए अब F I D I data को देखें तो शुक्रवार को एफ I ने 340 करोड़ रुपए की बिकवाली की, वहीं डी I ने 2911 करोड़ रुपए की खरीदारी की। साप्ताहिक दृष्टिकोण से अगर हम देखें तो एफ I ने 3900 करोड़ रुपए की बिकवाली की है, जबकि डी I ने 6860 करोड़ रुपए की खरीदारी की है। कैश सेगमेंट में एफ I पर नजर रखने की जरूरत है क्योंकि वे बढ़ते बाजारों में सेलर्स बन रहे हैं। यहाँ तक कि अगर हम एफ I का लॉन्ग शॉर्ट रेशो भी पिछले सप्ताह 66.83 की तुलना में देखें तो वह अब 63.35% हो गया है। अगर हम अशुद्ध आधार पर देखें तो एफ I ने निफ्टी फ्यूचर्स में खरीदने और बैंक निफ्टी फ्यूचर्स में बेचने के साथ 17,303 इंडेक्स फ्यूचर्स जो कॉन्ट्रैक्ट है वो बेचे हैं। स्टॉक वायदा के मोर्चे पर एफ I ने सप्ताह के दौरान 5639 कॉन्ट्रैक्ट्स की शुद्ध बिक्री की है। ऐसा इसलिए क्योंकि सोमवार को एफ I ने स्टॉक फ्यूचर्स में बड़ी बिकवाली की थी, लेकिन धीरे-धीरे उन्होंने पूरे हफ्ते लंबी पोजीशन जोड़ी है। तो दोस्तों आज के पॉडकास्ट में बस इतना ही। हमारे पॉडकास्ट को नियमित रूप से सुनने के लिए और हमें इतना प्यार देने के लिए आपका धन्यवाद।
Investment in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.